The secret of your life by Professor Gurdeep Arora. इस किताब के द्वारा आप खुद ही घर बैठे ले पाएंगे अपने हॉरोस्कोप से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी।
इस कुंडली में होगा आपके आने वाले 10 सालों का वर्षफल। बिना पैसे खर्च किए आप कर सकते हैं अपने ग्रहों को शांत। आपके जीवन का राज छुपा है इस कुंडली में। The secret of your life.
नमस्कार जी, मैं हूं Puneet. The secret of your life में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं। आपने जब से शो देखना शुरू किया है तब से आज तक हम आपके और आप हमारे बहुत करीब आ गए हैं और इस करीबी का कारण जो सबसे बड़ा है वो है विश्वास। आप प्यार करते हैं, the secret of your life इस शो का नाम है, इस शो को, और जब आपका प्यार आज मिल रहा है तो थोड़ी थोड़ी दिक्कतें भी आ रही हैं। दिक्कतें कैसे दिक्कतें आ रही हैं? अ, आपको लगता है कि प्रोफेसर Gurdeep Arora साहब जो आपको इतना समझाते हैं और आपके लिए आप अपना सारा टाइम लगा देते हैं, आपको ये लगता है कि आप व्हाट्सएप पे कुंडली भेजेंगे तो तुरंत से रिप्लाई आ जाएगा, क्योंकि प्रोफेसर साहब तो हैं ही इतने अच्छे, वो तो इसीलिए बैठे हैं कि व्हाट्सएप पे कुंडली आए और वो रिप्लाई करें। आपको लगता है ऐसा? बात ये है कि प्रोफेसर साहब है तो ऐसे, अगर उनके आसपास वाले लोग उन्हें ना रोके तो वो यही करना शुरू कर दें, व्हाट्सएप पे भी लोगों को जवाब देना शुरू कर दें। पर इसमें होगा क्या? इससे होगा ये कि जो लोग मिलने आ रहे हैं, जो खोज चल रही है, जो वो ध्यान लगा रहे हैं ताकि सबका फ़ायदा हो सके, वो नहीं हो पाएगा। और जब वो नहीं हो पाएगा तो फिर आप तक ये प्रोग्राम भी नहीं पहुंच पाएगा। और जब आप तक ये प्रोग्राम नहीं पहुंच पाएगा तो फिर कैसे जानेंगे अपनी ही ज़िंदगी से जुड़े हुए रहस्यों को? हम तो यही चाहते हैं ना कि जो रहस्य हैं उनसे जल्दी से जल्दी पर्दा उठे, और अगर नहीं भी उठे कम से कम जिन मुश्किलात का सामना आपको करना पड़ रहा है वो ना करना पड़े। बहुत बड़ी बड़ी मुश्किलें हैं, लोग ऐसे आते हैं जो कि ज़िंदगी से मुंह मोड़ चुके हैं, ज़िंदगी उनसे मुंह मोड़ चुकी है। ऐसे लोग आते हैं जिनको आगे कुछ नज़र नहीं आ रहा है। और इससे ताल्लुक़ रखते हुए ऐसे ऐसे कुछ केसेस आते हैं जिनको देख के रूह कांप जाती है कि ऐसा भी होता है इस दुनिया में। लेकिन ये ज्योतिष है, जैसे कि प्रोफेसर साहब कहते हैं, ये गूढ़ ज्ञान है और इस इसमें इतना कुछ छुपा हुआ है निवारण के लिए, समस्याओं के सोल्यूशन के लिए, कि आ, हम ये भी नहीं सोच सकते। अगर अगर प्रॉब्लम है तो उसको सोल्यूशन भी देती है ज्योतिष, ऐसा मानते हैं प्रोफेसर साहब। हालांकि वो अपने आप को निपुण, परफेक्ट नहीं मानते ज्योतिष में, लेकिन वो पढ़ते रहते हैं, अपने आप को उस लेवल तक पहुंचाने की कोशिश करते रहते हैं। लोग बड़े बड़े एस्ट्रोलॉजर्स तो उनको अपना गुरु मानते हैं कि इनसे ज़्यादा ज्योतिष किसी को नहीं आती, लेकिन ये जो हैं ये कहते हैं कि मुझे तो ज्योतिष आती ही नहीं। इसको हम्बल होना कहेंगे या फिर इसको ये कहेंगे कि ये पूरी ज़िंदगी पढ़ते रहना चाहते हैं, एक शिष्य की तरह रहना चाहते हैं। और जो शिष्य होता है उसमें सीखने की ललक होती है और ये चाहते हैं कि जो लल ये ललक है ये हमेशा बरकरार रहे। शायद यही अंदाज़ है इनका और इसी वजह से इस शो को इतना पसंद किया जा रहा है। इसी वजह से जो नीचे लिखे हुए नंबर है उन पर अपॉइंटमेंट की जो लाइन है वो बहुत लंबी हो गई है। आप भी अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं। थोड़ी सी आपको वेट ज़रूर करनी पड़ेगी, इतना मैं कह देती हूँ। हो सकता है हफ्ते से भी ज़्यादा वेट करनी पड़े, लेकिन बात यह है अगर फ़ोन घुमाया है सच्चे मन से तो आप पहुँच भी जाएंगे उस द्वार पर। यहाँ पे अंधविश्वास जैसी कोई बात नहीं है, यहाँ तो बस सकारात्मक बातें हैं, पॉजिटिविटी की बात है। दुखी होके आएंगे, खुश होके जाएंगे। और इसका मतलब ये नहीं कि उपाय बता रहे हैं, उपाय किए तो ही आप खुश होंगे, एक बार मिलेंगे तो ही आपको समझ में आ जाएगा मैं किस खुशी की बात कर रही हूँ। तो बात ये है, आज का इस, इस ये जो एपिसोड है इसके बारे में बात करना ज़्यादा इस वजह से ज़रूरी है क्योंकि अगर सारा टाइम मैं ले लूँगी तो सभी मुझे कहेंगे कि हम तो प्रोफेसर साहब को सुनने के लिए प्रोग्राम देखते हैं, आपको सुनने के लिए नहीं। तो बात यह है कि मैं मुद्दे पे वापस आती हूँ। तो आज का जो मुद्दा है वो ये है, मैं हमेशा प्रोफेसर साहब को कहती हूँ कि प्रोफेसर साहब ये इतनी सारी जो दुकानें खुली हुई हैं, बहुत सारे अच्छे एस्ट्रोलॉजर्स भी हैं और मेरा नमन है उनको, लेकिन जो वो नहीं है, जो दुकानें खोलकर बैठे हैं, लोगों को ठगने के लिए बैठे हैं, लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए बैठे हैं, माफ़ करना मैं ऐसी शब्दावली का इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन ये ज़रूरी है, यहाँ पे लोगों को ठगने के लिए बैठे हुए हैं। ऐसा भी होता है कि लोग उनके पास जाते हैं, वो कोई उपाय बताते हैं, आ, लोगों के अनुसार, मैं नहीं कह रही, लोगों के अनुसार जैसे वो उनके द्वार पर पहुंचे उन उपायों ने उल्टा काम करना शुरू कर दिया। मतलब ज़िंदगी जो है बद से बदतर होनी शुरू हो गई। और फिर वो प्रोफेसर साहब के पास आते हैं कि अब हम क्या करें, कहाँ जाएं, कैसे ठीक करते हैं ऐसे लोगों को प्रोफेसर साहब, और ऐसे लोगों के बारे में इनका क्या कहना है ये जान लेते हैं। पहले स्वागत कर लेते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका प्रोफेसर साहब।
नमस्कार।
प्रोफेसर साहब, ऐसे बहुत से लोग हैं जो कि किसी गलत दरवाजे पर पहुंच जाते हैं। आ, क्या ऐसा भी होता है कि उपाय उल्टा काम करना शुरू कर दें?
बिल्कुल बिल्कुल होता है पुनीत जी। उपाय कैसे उल्टे होते हैं मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि मान लीजिए आपके बारहवें घर में गुरु है या नीच राशि के गुरुदेव बैठे हुए हैं, और जब भी ऐसा होता है तो इंसान को बताया जाता है जोत जलाइए, इस इसका नाम लीजिए, आप इस भगवान को मानिए, इतना चालीसा काटिए, चालीस दिन वहाँ तक जाइए, वो बंदा और भी पीड़ित होना शुरू हो जाता है। जैसे कि मान लीजिए शनिदेव लगन में बैठे हुए हैं, उनको जो उनका पूरा खानदान कहते हैं कुंभ लगन। चलो एक योग के बारे में बता देता हूँ, मेरे अंदर से जब भी निकलते हैं सीक्रेट निकलते हैं, तभी तो मैं बोलता हूँ। जब भी मैं बोल रहा होता हूँ कॉपी पेन जरूर लीजिए, क्योंकि ऐसी बातें किताबों में नहीं होती जो मैं यहाँ पे बोलता हूँ। जिसका कुंभ लगन होता है उसका खानदान खाने पीने वाला होता है, और उस बच्चे ने किसी भी भगवान का नाम लिया होता है, घर में बिल्कुल अंदर इंटर भी नहीं होने देते शराब, कुछ भी, मीट, कुछ भी, नॉनवेज वगैरह। और वो इंसान दिन बे दिन डाउन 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 जाना शुरू हो जाता है। जब उसको बताया जाता है यहाँ पे जाइए, ये धार्मिक काम कीजिए, ऐसे कीजिए, ऐसे कीजिए, खानदान उसका खाने पीने वाला था और उसको उपाय दूसरे बताए गए, वो बंदा पीड़ित हो गया, ज्योतिषी को वो भूल ही चुका, वो कहता है होता कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होता। फिर वो मेरे पास आते हैं, कहते हैं प्रोफेसर साहब अब आपके पास लास्ट दफ़ा आए हैं, क्या करना चाहिए? मैं कहता हूँ शराब की बंद बोतल अपनी कपबोर्ड में रख लो, पीना मत, बस रख लो। लगन में जब भी शनि होता है, अगर वो शनिदेव शराब को बंद अपने पास रख लेंगे, चाहे वो किसी भी धर्म को मानते हैं, ये नहीं कि वो मैं पीने के लिए बोल रहा हूँ, मैं रखने के लिए बोल रहा हूँ, अपने कपबोर्ड में जहां पे वो कपड़े रखता है पहनने वाले, वहां पे रखिए। शुक्र और शनि का मेल कीजिए, देखिए कैसे करते हैं उपाय काम। मेरे तो ऐसे ही उपाय होते हैं, मैं सबको ऐसे ही उपाय बताता हूं कि जब कोई इंसान थक जाता है, हार जाता है। मेरे पास एक लेडी आई, कहने लगी कि मैं जोत नहीं छोड़ सकती, मैं कभी किसी को बुरा नहीं बोलता, मैं हमेशा हमेशा मेरी यही सोच होती है, पहले मैं पॉजिटिव करूं, पॉजिटिव करने के बाद जो उसकी बुराइयां हैं वो दूर करूं, जब बुराइयां दूर हो जाएंगी वो ठीक हो जाएंगी। जब कभी ऐसा होता है लेडीज़ मेरा कहना नहीं मानते, मैं कहता हूं जोत बंद करो, जोत बंद करो, जोत बंद करो, इतना ऊंची ऊंची चिल्ला चिल्ला के बोलता हूं जोत नहीं जलानी भाई, क्योंकि शुक्र को आप घर में जलाते हो, शुक्र को भगवान के घर में जलाना चाहिए। अगर आपने जोत जलानी है तो मंदिर, गुरुद्वारा वहाँ जाके जलाइए जहाँ पे हम शांति से बैठते हैं, भगवान का नाम लेते हैं, भगवान को बोलते हैं। जोत जलाने का मतलब ये होता है, हे भगवान हमारी खुशियाँ आपके चरणों में अर्पण।
कैसे? जो जोत होती है, वो जो दिया होता है या उसका दीपक हम जलाते हैं देसी घी से, जो देसी घी होता है शुक्र ग्रह होता है। जब शुक्र को आप घर में ही जलाना शुरू कर देते हैं तो आपका घर भी शुक्र होता है, घर में खुशियां आनी बंद हो जाती हैं। ये नहीं कि लाल किताब वाले बोलते हैं जोत मत जलाओ, मैं साइंटिफिक रीजन से बताता हूँ हर बात को। मैं कोई भी ये नहीं कि मैं लाल किताब पढ़ी है या पीली किताब पढ़ी है, काली किताब पढ़ी है, कोई ऐसी किताब पढ़ी है, ऐसा कुछ नहीं है। किताबें मैंने सब देखी हैं, देखी हैं, देखी का मतलब है एक दफ़ा पढ़ी बस, उसके बाद नहीं, क्योंकि मैं किताबों को ज़्यादा नहीं पढ़ता, मैं रिसर्च करता रहता हूँ कि ऐसा क्यों, ऐसा क्यों नहीं। मेरे मेरे को भी अच्छा लगता है जब पुनीत जी ये सवाल पूछते ऐसा क्यों, क्यों का जवाब मुझे देने में बहुत मज़ा आता है, क्योंकि मैं हर बात का क्यों का जवाब ही देना चाहता हूँ, ताकि आपके भीतर तक मेरी आवाज़ जाए, समझ आए कि जो मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ बिल्कुल सौ परसेंट सही है। इसलिए मैं कई दफ़ा मेरे पास ऐसे क्लाइंट आ जाते हैं, कई दफ़ा ऐसे कस्टमर आ जाते हैं, कई दफ़ा ऐसा मेरा परिवार जब बन जाता है तो आ जाते हैं। पहली दफ़ा जब मेरे पास आते हैं तो मेरे को जो मेरे उपाय होते हैं वो मेरे उपाय ऐसे होते हैं कि उनको मैं अपना परिवार बनाना। जब वो दूसरी दफ़ा, क्योंकि कई दफ़ा तो लोग ऐसे करते हैं, आए पाँच दिन में पाँच उपाय करे, छठे दिन फिर पेपर लेके आ गए मेरे पास, अब क्या करना है। ऐसा मत किया कीजिए, मेरे उपायों का असर देखिए, मेरे उपायों का असर एक महीने के अंदर अंदर होना शुरू हो जाएगा। जब वो फिर एक महीने बाद जब वो असर होना शुरू हो जाता है, जब उपाय खत्म होते हैं तो एक महीने बाद असर होना शुरू होता है, क्योंकि तरतालीस दिन होते हैं। जब वो असर होना शुरू होता है तो बहुत बढ़िया, एक एक दफ़ा फिर करिए, फिर वो पूरा खानदान लेके मेरे पास आते हैं, जो मेरे समझदार का परिवार बना हुआ है। जब मेरे पहले दफ़ा आते हैं उन्हें जो मैं उपाय बताता हूँ, कई दफ़ा तो ऐसे होते हैं, ये ये उपाय से क्या होगा प्रोफेसर साहब, ये तो हमने उपाय किए हुए हैं। मैंने कहा वाह, मैंने कहा किए हुए हैं, पेपर मेरे को वापस दीजिए, बाहर फीस वापस ले लीजिए, किए हुए हैं तो आप मेरे पास आए किस लिए हो? कहते हम आपका प्रोग्राम देखते हैं बहुत अच्छा। मैंने कहा प्रोग्राम देखते हो अच्छा है, लेकिन मैं वहां पे ये भी बताता हूं कि जो भगवान ने मेरे मुंह से निकाल दिया शायद आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि मैं तो आंखें बंद करता हूं और देखता हूं कुंडली में शुक्र खराब है, शुक्र आपकी पत्नी, अरे भाई पत्नी को सजा सजा के रखिए, पत्नी आपकी अच्छे कपड़े डाले, अगर पत्नी का फेस खराब हो रहा है तो आपका शुक्र देव खराब हो रहे हैं। एक और सीक्रेट मेरे मुंह से निकल गया।
अगर आपकी पत्नी बहुत अच्छी है तो आपका शुक्र अच्छा है, घर में पैसे की बरसात हो रही है।
ये अगर सारे पुरुष सुन लें तो फिर पत्नियां तो खुश हो जाएंगी अगर वो समझना शुरू कर दे तो। ये एपिसोड जो है ये मैं इस वजह से लेके आई थी क्योंकि जब आपका स्टाफ बाहर बैठा रहता है तो मैंने देखा कि एक औरत आपके स्टाफ से ऐसे लड़की से बात कर रही थी और उन्होंने ये बताया कि आ, मेरी एक बीमारी से वो ग्रस्त हैं, बीमारी शायद मैं भूल गई, एक बीमारी से वो पीड़ित हैं बहुत सालों से, वो बड़ी नहीं कम नहीं हुई, लेकिन उनको तकलीफ़ रहती है। कहते वो एक किसी के पास गई, वो ज्योतिष थे या कोई और थे, उनके पास गई तो तब से वो बीमारी बढ़ने लगी। आज तक इतने 20 सालों में वो बीमारी बढ़ी नहीं, लेकिन उनके पास जाने के 10 दिन बाद से ही वो बीमारी बढ़ने लगी। तो फिर वो आपके पास आए। तो ऐसा क्या हो जाता है, क्यों हो जाता है कि जो चीज़ स्थिर है वो भी बढ़ जाती है?
मैं आपको बताता हूँ क्या होता है। मैं हर एक इंसान को यही कहता हूँ, मेरे पास वही आएगा जिसका कुछ अच्छा लिखा होगा, नहीं तो नहीं आ पाएगा। कैसे? मान लीजिए दुख आपका, जैसे कि इन्होंने बोला कि बीमारी, जब उन्होंने कोई और उपाय किए बीमारी बढ़नी शुरू हो गई। कुछ गलत होता है तो बीमारी बढ़ती है, नहीं तो जो सोई हुई बीमारी है वो बाहर आती है। एक दफे से हम घबराते हैं, हाँ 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 क्या हो गया क्या हो गया। जैसे ही वो बाहर आती है तो निकल जाती है। मैं आपको फिर से बताता हूं, मैं हर एपिसोड में ये बात जरूर बोलता हूं। अगर मैं आपसे पूछूं, सबसे ज़्यादा घनी रात रात के 9 बजे से लेकर सुबह के 5 बजे तक कब होती है? तो आप सभी कहोगे कुछ 12 बजे, कुछ 1 बजे, कुछ 2 बजे, सभी यही बोलते हैं। लेकिन जब सूर्य उदय होता है तो आधा घंटा पौना घंटा पहले घनी रात होती है। जैसे जैसे रात बढ़ती है वैसे वैसे रात घनी होती जाती है। सूर्य उदय से 1 घंटा 36 मिनट पहले इतना घना अंधेरा होता है कि आंख खुलने का नाम ही नहीं लेती। वो घनी रात होती है जब सूर्य उदय होने वाला होता है। तो जो बीमारी बाहर निकलती है इसका मतलब वो ठीक होने वाली है। हम घबरा जाते हैं, हाँ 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 हमारे साथ तो बुरा होना शुरू हो गया। कई दफ़ा तो ऐसे होते हैं। मैं उनको समझाता हूँ। जब कुछ लोग कहते हैं कि बा, बाजू में हमारे डलियाँ हैं, जब वो डलियाँ बढ़ने लगती डॉक्टरों को समझ नहीं आती, डॉक्टर कहते हैं कुछ नहीं है, टेस्ट में कुछ नहीं आता, और कई टेस्ट करवाते हैं उनको कुछ नहीं आता। लेकिन जब कोई अच्छा एस्ट्रोलॉजर समझेगा उन्हें पता है ये खून की डलियां हैं। धीरे धीरे वो बढ़नी, जब नाड़ियां फूलनी शुरू हो जाती तो डलियां लगती हैं हमें। आप जितने भी टेस्ट करवा लो, टेस्ट डॉक्टर बोलेंगे कुछ नहीं है, लेकिन कुछ लोग जो हैं उन्हें मैं कुछ एस्ट्रोलॉजर नहीं बोलूंगा, कुछ लोग हैं वो बोलते हैं किया कराया है। <laughs> मैं सबको समझाता हूं किया कराया भाई कुछ नहीं होता, ये सब आपके वहम भ्रम हैं। लोग आपको यही बोलेंगे हाँ किया कराया। मेरे पास तो कम से कम ना जैसे कि मैं एक दिन में पंद्रह क्लाइंट देखता हूँ, पंद्रह लोगों को मिलता हूँ, पंद्रह दिनों में दस लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं हमें उसने बताया किया करा, उसने बताया किया करा, उसने बताया किया करा, उसने बताया किया करा। जैसे ही मेरे पास ऐसा मेरा कुछ हुआ तो मेरी नब्ज बंद होगी, मेरा कमज़ोर हो गया, फलाना हो गया, टिमका हो गया, ऐसे ऐसे ऐसे। मैं उनकी दशा देखता हूँ, दशा में देखता हूँ राहु में चंद्र गया। मैंने कहा इतनी तब ऐसे हुआ? कहता हाँ ऐसे हुआ। मुझे तो पता चल जाता है ग्रहों का। मैं कैसे समझाऊं, जो दस साल से लोगों ने उसके दिमाग में ठूस ठूस के ये भरा हुआ है, किया कराया, किया कराया, किया कराया, किया कराया, वो उसके दिमाग में पूरी तरह घर कर चुका है। जैसे कि मान लीजिए पत्त गोभी है, पत्त गोभी में एक छोटा सा कीड़ा डाल दिया जाए, वो कीड़ा अंदर चला जाएगा, अंदर से खोखला धीरे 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 खाता रहेगा, खोखला होता रहेगा। जब पत्त गोभी को काटोगे इतना सारा खोल होगा, कीड़ा होता ही होता, इतना ही होता है, लेकिन होल इतना बड़ा हो जाता है। इसी तरीके से कोई भी बात आपके दिमाग में जब बैठती है वो दिमाग में होल कर देती है और उसको भरना बहुत कठिन होता है। फिर मैं बताता हूँ, जब आप मेरे पास आए हो तो ये उपाय कीजिए, तभी पता चलेगा आपको कि किया कराया होता क्या है। किया कराया कुछ नहीं होता भाई, ये सब वहम भरम है आपके दिमाग में। जो होल हो चुका है मुझे धीरे धीरे भरना पड़ेगा। अभी मैं इतने एपिसोड कर चुका हूँ, अब धीरे धीरे ही भरेगा ना जो आपके दिमाग में भरा हुआ है।
ये उल्टा उपाय क्या होता है? जैसे कुछ लोग कहते हैं कि जी हमें जो उल्टे उपाय बता दिए और अब हम प्रोफेसर साहब आपके पास आए हैं, आप हमें सही उपाय बताइए, तो ये उल्टा उपाय जैसे क्या बात होती है, क्या लफ्ज़ क्या है ये उल्टा उपाय? <laughs>
चलो ये भी सुनिए आप फिर। जैसा कि कुछ लोग ये बोलते हैं, आप ये सवा किलो जौ लीजिए, दूध के साथ धोइए, उसे जल प्रवाहित कर दीजिए। सुनिए, बहुत ध्यान से सुनिए। जब सवा किलो जौ, जैसे कि जौ मैंने बोला था सूर्य और राहु होते हैं, जब भी सूर्य की धूप में दूध को रख दोगे वो फट जाएगा। ध्यान से सुनिए मेल, आपको पता चलेगा कि वाकई में उल्टा पाए होता क्या है। और जब जौ जो होते हैं वो होते हैं राहु और सूर्य, सूर्य की धूप में दूध को रख दोगे वो फट जाएगा। और जो जौ राहु, राहु होता है धुआं, धुआं अगर दूध में पड़ जाता है तो स्मेल आनी शुरू हो जाती है धुएं में, वो दूध में वो पीने लायक नहीं रहता। हम दूध से उसको पवित्र करने की कोशिश करते हैं, लेकिन चंद्र को खराब कर लेते हैं। उपाय किया आपने राहु को ठीक करने के लिए, राहु को ठीक करने के लिए आपने सूर्य को भी दूध से धो दिया। हालांकि मत्स्य योग होता है सूर्य और चंद्र का, जिसमें बच्चा पैदा होता है, बच्चा अच्छा नहीं होता, मत्स्य योग जब होता है तो। जब चंद्रमा दिखाई ही नहीं दिया, जब सुख मिले ही नहीं, तो आप खुद उपाय गलत करते हो, ऊपर से बोलते हो हमारे साथ ऐसा घटित हो गया। इसलिए ये जो उल्टे फुलटे उपाय होते हैं, इसमें कोई साइंटिफिक रीजन तो आपको बताता नहीं कि साइंटिफिक रीजन क्या है। मैं हर उपाय के पीछे साइंटिफिक रीजन बताता हूं। जैसा कि मैं अभी भी बोल के हटा हूं कि आपके लगन में शनिदेव पड़ा है, लगन में शनिदेव पड़ा है और जो शराब है वो शुद्ध शनिदेव है। आप अपने लगन क्या होता है आपका शरीर, शरीर में क्या डालते हो? कपड़े। आप अपने कपड़े वाली जो कप बोर्ड है उसमें आपने शनिदेव रखना है। जब उसमें शनिदेव रखोगे, वो शनिदेव वाले कपड़े आप पहनोगे, लगन में शनिदेव पहले से ही है, तो क्या होगा? आपका शनिदेव बढ़िया करना शुरू कर देगा। नहीं तो लाल किताब वाले ये बोलते हैं लगन में शनि नीच का होता है। चलो एक सीक्रेट बताता हूं वैदिक ज्योतिष का, मेरे अंदर से सीक्रेट आते हैं, ये वैदिक ज्योतिष में भी नहीं बात मिलेगी। लगन में शनि वाले लोग बहुत आकर्षित होते हैं, लेकिन वैदिक ज्योतिष कहती है सिर बड़ा, ऐसा बड़ा, काला होगा, शनिदेव काला है, ऐसा है। आपको पता है शनिदेव कितने आकर्षित करते हैं लोगों को? देखिए आप शनिदेव की मूर्ति की ओर, चाहे दूर ही क्यों ना हो, लोगों का ध्यान होगा। देखिए आप धुआं काला जब उठ रहा होगा, चाहे कितनी भी दूर हो, ध्यान पड़ जाएगा आपको।
काले कपड़े इसी वजह से अच्छे लगते हैं।
हाँ, वेरी गुड पुनीत जी, बहुत अच्छा सवाल पूछा। काले कपड़े इसीलिए आकर्षित करते हैं, लेकिन आपके लिए बुरे होते हैं। कैसे? सूर्य की रोशनी को पूरी दुनिया में कोई नहीं ढक सकता, लेकिन एक काला कपड़ा है जो अंदर नहीं जाने देता सूर्य की रोशनी। जब सूर्य की रोशनी हमारे भीतर ही नहीं जाएगी तो बीमारी के अलावा होगा क्या, परेशानी के अलावा होगा क्या? क्योंकि रात को कभी भी, रात को किसका काम होता है? जुआरी का। शराब पीते हैं, नशा करते हैं, सड़कों पे फिरते हैं, गलत काम करते हैं, चोरी चकारी करते हैं, जो रात को होते हैं। रात के भी ये काम होते हैं। हम रात में जब मजदूरी करते हैं, किसी फैक्ट्री में काम करते हैं, तो वो कभी पूरी ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो।
तभी आपको लगता है कि आपके, आपकी आत्मा सूर्य की है, क्योंकि आप हमेशा सफ़ेद कपड़े पहन के रखते हैं और सूर्य की रोशनी सबसे ज़्यादा आपके अंदर ही जाती है।
सफ़ेद,
<laughs>
बिल्कुल, मैं ज़्यादातर सफ़ेद कपड़े ही पहनता हूँ। मुझे ऐसा लगता है ये जो महासूर्य, महाभगवान, देवों का देव, अगर आपके भीतर ही नहीं गया तो भगवान की बातें कैसी आएंगी, कैसे ज्ञान आएगा आपको? इसीलिए मैं ज़्यादातर लाइट कपड़े पहनता हूँ ताकि भीतर अंदर तक सूर्य की रोशनी आए, तो ताकि ज्ञान आपके भीतर का जागे।
यही मैं बताना चाहता हूं, ब्लैक कपड़े मैं सबको मना करता हूं। चलो थोड़ी सी कहानी आप बता दूं, गाथा सुना दूं, जब तक वो नहीं होगी तो हमारा एपिसोड का नाम नहीं होगा। कहते हैं ये गाथाएं सुनानी बहुत जरूरी होती है। जब शनिदेव उसके सूर्य के पुत्र हुए, उनका रंग जो था वो था काला। सूर्यदेव एकदम से दंग रह गए, ये मेरा पुत्र हो ही नहीं सकता। वो अपनी पत्नी के पास गए तो उसने अपनी पत्नी को जैसे घूरा, वो कहती नहीं नहीं महाराज मुझे बख्शिए, मैं गुरु की पत्नी पुत्री नहीं हूँ, मैं उसकी छाया हूँ, क्योंकि वो तप करने के लिए गई है। वो आपकी जो मैं शॉर्टकट में सुना रहा हूँ, लंबी हो जाएगी, जो आपकी वो ताप है वो सह नहीं। गुरु की जो पुत्री थी उसका जो विवाह हुआ था सूर्य देव के साथ, सूर्य देव जब भी उनके साथ मिलने के लिए जाते थे तो उनकी रोशनी वो सहन नहीं कर पाती थी। इसलिए उसने क्या कहा कि अपनी छाया को खड़ा किया। उसने कहा मेरे पति को संभालिए, मैं जप तप करने के लिए पहाड़ों में जाती हूँ, जब मैं उनकी कहते हैं ताप सहने योग्य हो जाऊंगी फिर उनके पास आऊंगी। उसके पीछे जब उसके जब छाया के साथ सूर्य का मिलन हुआ तो उसमें बच्चा पैदा हुआ शनिदेव। शनिदेव को जब सूर्यदेव ने ठुकरा दिया तो शनिदेव कहाँ गए थे? भोले शंकर की शरण में। जब शनिदेव भोले शंकर की शरण में गए थे तो उन्होंने इतना जप तप किया था, वरदान लिया था ये कहकर कि मैं जहां पे बैठूंगा, सूर्य जहां पे बैठते हैं सबको अस्त करते हैं, मैं जहां पे बैठूंगा वहां पे सूर्य अस्त होंगे। ये पढ़ा है आपने, आप तो यही पढ़ते हो कि सूर्य देव अस्त करते हैं, लेकिन जहां पे सूर्य देव होते हैं वहां पे शनिदेव होते हैं, आगे काला कपड़ा आ जाता है, सूर्य दिखाई नहीं देते। इसीलिए कभी भी जिंदगी में काला कपड़ा नहीं पहनना चाहिए। जब भी हम काला कपड़ा पहनते हो, आगे सूर्य के आगे कपड़ा आ जाता है शनिदेव का, वो कभी एंटर नहीं करते अंदर। इसीलिए मैं बोलता हूं, सबको बोलता हूं, काला कपड़ा कभी नहीं पहनना चाहिए।
प्रोफेसर साहब, अभी प्रोग्राम में वक्त कम रह गया है, तो आ, हम जो मुद्दे की बात पे आना ज़रूरी इस वजह से है क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो अलग-अलग जगह पे जाते रहते हैं। आ, हमारा ये शो कभी भी प्रमोट नहीं करता कि आप यहाँ मत जाइए, वहाँ मत जाइए, जहाँ आपको सही लगता है आप वहीं पे जाइए। लेकिन लोग कैसे पहचानें, क्योंकि अब तो बोर्ड, अखबार, चैनल, हर कहीं पे इतने इश्तेहार आने शुरू हो गए हैं कि ये ज्योतिष हैं, गारंटी के साथ पैसे आप दें काम होने के बाद, और पता नहीं कैसे कैसे इश्तेहार आते रहते हैं। तो आप थोड़ा सा इतना ज़रूर बताइए लोगों को जो आप पे विश्वास करते हैं कि कैसे, आ, क्या तरीका है सही इंसान को भांपने का, या वो ज्योतिष एस्ट्रोलॉजर सही है वो।
बहुत आसान है, लेकिन मैं सबको ये बोलता हूँ, मत जाइए भापने के लिए, मत जाइए परीक्षा लेने के लिए, किस कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं है। ये चैनल ही देखिए, इसी के ऊपर ही मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। सीक्रेट आपके इसी के ऊपर बताऊंगा, मेरे पास आने की ज़रूरत भी नहीं है, किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। आपके शहर में अच्छे अच्छे एस्ट्रोलॉजर हैं जो छुपे हुए हैं, कभी सामने नहीं आते, उनके पास जाइए। आपको जब आपको वो डराएंगे नहीं, जब आपको अच्छा अच्छा बताएंगे, जब आपको दो चार उपाय ही बताएंगे, आप ठीक हो जाओगे। उनके पास ही जाते रहिए। ये मत कहिए कि उनको छोड़ के प्रोफेसर साहब आए हैं, अब नए आए हैं तो इसके पास नया क्या होगा। ऐसा मत करिए। हर एक के पास ज्ञान है, किसी के पास दो परसेंट, किसी के पास पाँच परसेंट, किसी के पास तीस परसेंट, पैंतीस परसेंट ज्ञान हमारे हाथ में लगा है। मेरे पास तो एक परसेंट भी नहीं है। मैं तो ये कहता हूँ, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि ये इतनी बड़ी ज्योतिष, मैं कितना पच्चीस साल का तजर्बा कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं। पच्चीस साल के तजर्बे में मैं बोलूँगा पाँच परसेंट दस परसेंट इससे ऊपर नहीं है। लेकिन इस बात की गारंटी है, किसी, मैं ये नहीं बोलता किसी को कुछ नहीं आता, लेकिन जो दावे करते हैं उनको कुछ नहीं आता। ये देखिए, आप जिसके पास जा रहे हो, जिसके पास आप अपनी पूरी लाइफ खोल रहे हो, क्या वो आपको पॉजिटिविटी देता है या नेगेटिविटी देता है? अगर वो नेगेटिविटी देता है, इसका मतलब वो उसके पास ज्ञान नहीं है। जो आपको डराता है, जो आपको भगाता है, जो नेगेटिविटी देता है, जिसके कमरे में जाते ही आपको शांति मिलती है, आनंद मिलता है, जो आपको वेट नहीं करवाता कभी भी, वो इस, इसका मतलब वो आपके भले के लिए बैठा है। क्योंकि मेरी भी यही सोच होती है कि आप समय लेकर आइए, ये नहीं कि एक दिन में पचास सत्तर बंदे दो दो मिनट में ऐसे ऐसे करते जाओ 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 जाओ। इसका मतलब वो भला करने के लिए नहीं बैठा, आपसे पैसे लूटने के लिए बैठा है। जो इंसान, मेरी तो यही सोच होती है, कम से कम मैं आधा घंटा दूं। पहले मैं एक घंटा देता, अब आधा घंटा कम से कम। मैं ये नहीं कि एक लड़की बाहर बैठी है वो कुंडलियां बना के खुद ही मेरे को दे, मैं खुद ही कुंडलियां देखूं, ऐसा कुछ नहीं। मैं अपने हाथ से कुंडलियां बनाता हूं, अपने हाथ से कुंडलियां बना के फिर उसे देता हूं। फिर आगे मैं देखता हूं, जब मैं अपने हाथ से बनाता हूं तीन चार कुंडलियां, फिर देखता हूं, फिर निर्णय बताता हूं, फिर कुछ बातें भी समझाता हूं। मेरी तो सोच यही है, अगर सभी ऐसा करते हैं तो सभी अच्छे हैं, क्योंकि सबको बहुत बारीकी में देखना चाहिए। ये नहीं कि पैसे इकट्ठे करने के लिए पाँच पाँच दस दस मिनट में फटाफट भगाते जाओ, ऐसा कुछ नहीं। ज्योतिष एक ऐसा गूढ़ ज्ञान है, ऐसे एक्सरे हैं जो कोई नहीं करता, कोई मशीन लगाता ही नहीं, सीधा आंखों में देखा दो ऐसे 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 उपाय कर दिए, ऐसा कुछ नहीं है। ज्योतिष एक बहुत बड़ा गूढ़ ज्ञान है।
तो आपने बहुत अच्छे और सरल शब्दों में समझा दिया। और जो लोग जो हैं वो दर दर भटक रहे हैं, प्रोफेसर साहब तो नहीं कहेंगे, मैं ही कह देती हूँ कि वो उनको खुद सोचना चाहिए कि सही द्वार कौन सा है। प्रोफेसर साहब के पास आना है आइए, नहीं आना है तो भी बढ़िया है, ये प्रोग्राम ही देखिए वही काफ़ी है, प्रोफेसर साहब ऐसा मानते हैं। लेकिन आपको सेंसिबिलिटी से, अपनी समझदारी से काम लेना होगा। नीचे लिखे नंबर्स पे कॉल करके आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।
The secret of your life by professor Gurdeep Arora. इस किताब के द्वारा आप खुद ही घर बैठे ले पाएंगे अपने हॉरोस्कोप से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी।
इस कुंडली में होगा आपके आने वाले 10 सालों का वर्षफल। बिना पैसे खर्च किए आप कर सकते हैं अपने ग्रहों को शांत। आपके जीवन का राज छुपा है इस कुंडली में। The secret of your life.